कक्षा 6 NCERT गणित प्रश्नावली 4.5 आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाएँ। आज की क्लास में इस प्रश्नावली के सवाल नंबर एक से शुरू करेंगे और इसके सभी सवाल हम करेंगे, तो आपको ये सभी सवाल ध्यान से समझने हैं। देखो क्या लिखा है सबसे पहले सवाल में, चतुर्भुज पी क्यू आर एस का एक रफ चित्र खींचिए, इसके विकर्ण खींचिए, इनके नाम लिखिए। क्या विकर्णों का प्रतिच्छेद बिंदु चतुर्भुज के अभ्यंतर में स्थित है या बहिर्भाग में स्थित है? तो ध्यान से एक एक लाइन पढ़ते जाएंगे, सवाल को हल करते जाएंगे। सबसे पहले देखो चतुर्भुज पी क्यू आर एस का एक रफ चित्र खींचिए। आपको एक चतुर्भुज बनाना है, तो बताओ बेटा चतुर्भुज क्या होता है? चतुर मतलब चार, भुज मतलब भुजाओं, चार भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति चतुर्भुज कहलाती है। तो चार भुजाओं से बनी बंद आकृति क्या कहलाएगी? चतुर्भुज। तो आप चतुर्भुज बनाओगे, देखो एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा और ये हो गए आपके चार भुजा। एक, दो, तीन और चार हो गए ना चार भुजा। इसका मतलब ये क्या हो गया? चतुर्भुज हो गया। अब इसका नाम है पी क्यू आर एस, तो नाम है पी क्यू आर और एस, बन गया चतुर्भुज, ये हो गया। अब आगे इसके विकर्ण खींचिए, इसके विकर्ण खींचने। अब देखो बेटा विकर्ण क्या होते हैं? चतुर्भुज के दो शीर्षों को मिलाने वाली वाला रेखाखंड विकर्ण होता है। चतुर्भुज के दो शीर्ष मतलब ये वाला शीर्ष और ये वाला शीर्ष, अगर हम इन दोनों को मिला दे तो ये विकर्ण हो जाएगा, और ये वाला शीर्ष और ये वाला शीर्ष, इन दोनों को मिला दे तो ये भी क्या हो जाएगा? विकर्ण हो जाएगा। तो विकर्ण क्या होता है कि बहुभुज के शीर्षों को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है? विकर्ण कहलाता है। देखो एक विकर्ण तो ये हो गया, ठीक है, और एक विकर्ण ये हो गया, तो कितने विकर्ण हो गए? दो। इसके विकर्ण खींचिए, इनके नाम लिखिए और नाम भी लिखने हैं विकर्णों के। तो बताओ बेटा विकर्ण कौन कौन से? एक विकर्ण तो ये वाला हो गया आपके पी एस, और दूसरा वाला विकर्ण ये हो गया आपके क्यू आर, ठीक है ना, हो गए दो विकर्ण। अब आगे क्या लिखा है? क्या विकर्णों का प्रतिच्छेद बिंदु चतुर्भुज के अभ्यंतर में है? अब ये देखो ये वाला विकर्ण और ये वाला विकर्ण कहां प्रतिच्छेद कर रहा है? यहां प्रतिच्छेद कर रहा है इस जगह, माना कि इस बिंदु का नाम ओ है, ठीक है ना, जहां पर ये दोनों विकर्ण एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं, इस बिंदु का नाम ओ है। ये कह रहा है विकर्णों का प्रतिच्छेद बिंदु चतुर्भुज के अभ्यंतर में स्थित है या बहिर्भाग में? बताओ ये वाला बिंदु इसके अभ्यंतर में है या बहिर्भाग में है? तो देखो बेटा चतुर्भुज के अंदर वाला जो ये भाग है ना पूरा का पूरा, ये अभ्यंतर कहलाता है, और चतुर्भुज के बाहर वाला जो ये भाग है ये बहिर्भाग कहलाता है। तो बताओ इन दोनों विकर्णों का प्रतिच्छेद बिंदु कहाँ स्थित है? अभ्यंतर में स्थित है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? क्या लिखेंगे? विकर्णों का प्रतिच्छेद बिंदु, प्रतिच्छेद बिंदु चतुर्भुज, चतुर्भुज के कहाँ है? अभ्यंतर, अभ्यंतर में स्थित है। या डायरेक्ट लिख देना आप तो कि कि जो प्रतिच्छेद बिंदु है वो कहाँ स्थित है? अभ्यंतर में। अंदर वाला भाग अभ्यंतर होगा और बाहर वाला भाग बहिर्भाग होगा, ठीक है ना। आगे समझ में। अब देखो सवाल नंबर दो, चतुर्भुज के एल एम एन का एक रफ चित्र खींचिए और बताइए। यहां भी एक चतुर्भुज बनाना है, तो चतुर्भुज क्या होता है? चार भुजाओं से बनी हुई बंद आकृति चतुर्भुज कहलाती है। तो चतुर्भुज बना सकते हो ना अभी, एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा और ये हो गई चार भुजा, ठीक है ना बेटा। नाम क्या है? के एल एम एन, के एल एम और एन, कैसे भी नाम लिख सकते हो आप अपनी इच्छा से, ठीक है ना। के एल, यहाँ एम लिखना चाहो तो एम लिख दो और यहाँ एन लिख दो, ठीक है। ये हो गया आपके चतुर्भुज। खींचिए और बताइए। अब ये जो प्रश्न दे रखे हैं इनका हमें उत्तर बताना है। देखो ए, सम्मुख भुजाओं के नाम, सम्मुख भुजाओं, देखो ये इसकी सभी भुजाएं हैं, हमको सम्मुख भुजाओं के नाम बताने, सम्मुख भुजाओं के दो युग्म बताने। अब सम्मुख भुजाएं कौन कौन सी हैं, ध्यान से देख लेना इधर। आमने सामने की भुजा मतलब ये वाली भुजा, ये वाली भुजा सम्मुख भुजा है, ये वाली भुजा और ये वाली भुजा भी क्या है आपके सम्मुख भुजा है। तो आमने सामने वाली भुजाओं को क्या कहते हैं? सम्मुख भुजा कहते हैं। तो सम्मुख भुजाओं के दो युग्म बताने, देखो के एल और एन एम, एक तो है के एल व एम एन, एक तो ये हो गया, और दूसरी ये वाली भुजा और ये वाली भुजा भी सम्मुख भुजा है। दूसरी क्या हो गई, एक तो ये हो गई और दूसरी हो गई आपके के एन व एल एम, ये हो गए आपके सम्मुख भुजाओं के दो युग्म। समझ में आ गया। अब देखो बेटा सम्मुख कोणों के दो युग्म, सम्मुख कोण मतलब आमने सामने के कोण। अब देखो इसमें आमने सामने ये वाला कोण और ये वाला कोण सम्मुख कोण है, ये वाला कोण और ये वाला कोण भी क्या है, सम्मुख कोण है। आमने सामने के कोणों को सम्मुख कोण कहेंगे, आमने सामने की भुजाओं को सम्मुख भुजाएं कहेंगे। दो युग्म बताने हैं, तो देखो सबसे पहले कोण एन और कोण एल हो गया, कोण एन व कोण एल, ठीक है। और दूसरा कोण के और कोण क्या हो गया, कोण के और हो गया आपके कोण एम, ठीक है। आ गया समझ में। अब देखो अगला, आसन्न भुजाओं के दो युग्म। आसन्न भुजाओं का मतलब होता है बेटा लगातार दो भुजाएं, जैसे ये वाली भुजा और ये वाली भुजा, लगातार दो भुजाएं, ये दोनों आसन्न भुजाएं हैं। और ये वाली भुजा और ये वाली भुजा, ये दोनों भी क्या है, आसन्न भुजाएं हैं। तो आप आसन्न भुजा, ये दोनों भी आसन्न हैं, ये दोनों भी आसन्न हैं और ये दोनों भी आसन। लगातार कोई सी भी दो भुजाएं होगी ना, वो आसन्न भुजा होगी। जैसे एक तो ये वाली भुजा ले लो और एक ये वाली, देखो ये वाली भुजा और ये वाली भुजा, एक तो के एल व के एल व एल एम या एल एम हो गया। एक ये वाली ले लो, दूसरी में कौन सी, एन एम, एन एम व ये वाली ले लो के एन के, ठीक है ना। समझ में आ गया आसन भुजा किसे कहेंगे? आसन भुजा मतलब लगातार दो भुजा जो एक ही बिंदु पर मिलती हो। देखो के एल और एल एम, के एल, ये के एल और ये एल एम, देखो ये एक ही बिंदु पर मिल रही है ना दोनों, इस, इस बिंदु पर ये वाली भुजा है और इस बिंदु पर, इसका मतलब ये दोनों आसन है, और ये वाली और ये वाली भी आसन है, मतलब लगातार दो भुजाएं आपके आसन भुजाएं होती है। अब देखो डी वाला, आसन्न कोणों के दो युग्म, आसन्न कोण भी वही लगातार दो कोण जो एक ही भुजा पर बने हुए हो। देखो ये वाली भुजा है, अब इस पर ये वाला कोण और ये वाला कोण बन रहा है, मतलब ये दोनों आसन्न कोण है। ये वाला कोण और ये वाला कोण आसन्न कोण है, ये वाला कोण और ये वाला कोण आसन्न कोण है, ये वाला कोण और ये वाला कोण आसन्न, लगातार दो कोण आसन्न कोण हो जाएंगे। मतलब जैसे कोण के व कोण एल हो गया, कोण के और एल ये दोनों आसन्न कोण है, और इसी प्रकार एल और एम ये भी आसन्न कोण है। दूसरा क्या हो जाएगा, कोण एल व कोण एम। हमसे केवल दो ही पूछे हैं, दो ही बताने हैं, ज्यादा पूछते हैं तो एम और एन भी आसन्न कोण है, एन और के भी आसन्न कोण है। समझ में आ गए? तो ये चार प्रश्नावली 4.5 आपकी समाप्त होती हैं। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, ठीक है ना। उतारो।